हे गाइस, मैं इंदर 24by7everything से स्वागत करता हूं आप सब लोगों का अपने यूट्यूब चैनल पे। तो हम फिर से वापसी आ चुके हैं लेकर एक नई वीडियो जो कि है Vivo Z1 Pro या I would say Vivo Z1 Pro पे। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में हम देखेंगे फॉर द version 6.10.3। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप मेरे फ़ोन की स्क्रीन पे देख पा रहे हो कि मुझे ऑलरेडी 6.10.3 update सीड हो चुकी है। अभी कई यूज़र्स बोल रहे होंगे कि भाई यार हमें तो 6.10.1 नहीं मिली, उसके बाद लोगों को 6.10.2 भी मिल गई, अब आपको 6.10.3 भी मिल गई है, पर मुझे मिल नहीं पा रही। तो यार फिर से आपको बताना चाहूँगा कि Vivo की तरफ से मैंने किसी साइट पे पढ़ा था कि अभी भी वो इसे as an grey scale testing ही लेके चल रहे हैं, कि उनकी तरफ से ये बोला जा रहा है कि यार अभी तक ये ओवरऑल मतलब I would say 100% devices को रोल आउट नहीं हुई है। तो मैं आपको फिर से कहूँगा कि वेट कर लीजिए, बट खुशी की बात ये है कि जो 1.7.8 Version पे थे उनको पहले 1.7.9 मिली, फिर मैंने फेसबुक पे एक, एक स्क्रीनशॉट देखा जिसमें उन्हें 1.7.10 भी मिल चुकी है। तो आप वो भी चेक कर सकते हैं कि आपके फ़ोन पे एंड्रॉयड पर Update मतलब उसके बाद दो अपडेट्स आ चुकी हैं 1.7.8 की। तो चलिए इस Update के बारे में बात कर लेते हैं अकॉर्डिंग टू चेंज लॉग। तो सबसे पहले सिस्टम में सबसे पहले उन्होंने बताया है गेमर्स के लिए अच्छी बात है कि sensitivity of gyroscope has been improved. उसके बाद जो like system resource allocation has been improved just for the longer battery life. उसके बाद जो गूगल सिक्योरिटी पैच है वो August 2020 का कर दिया उन्होंने। Then, uh, system navigation जो जेस्चर बेस है उसमें भी थोड़ी सी सेंसिटिविटी इंप्रूवमेंट की है। Then जो म्यूज़िक ऐप है जो, uh, जिसे हम आई म्यूज़िक ऐप कहते हैं उसमें भी उन्होंने कुछ बेटर ऑडियो एक्सपीरियंस के लिए किया है। तो ऑल इन ऑल लाइक कुछ मेजर चीज़ें नहीं है क्योंकि हम ऑलरेडी Android 10 पे है, बट जिनको जो जो इश्यूज आ रहे थे Vivo की तरफ से वो रिजॉल्व होने की कोशिश की गई है। तो चलिए, अ, मैं डाउनलोड बटन पे इंस्टॉल कर देता, लाइक क्लिक कर देता हूँ और उसके बाद, अ, बैकग्राउंड में कुछ और चीज़ें डिस्कस कर लेते हैं जब तक ये पर्टिकुलर डाउ-, Update डाउनलोड होती है। तो सबसे पहले करंटली जो हमारे पास कैमरा टू एपीआई की प्रोविज़न है वो है लिमिटेड। देखेंगे इस पर्टिकुलर Update के बाद वो चेंज होती है कि नहीं। वैसे तो चेंज लॉग के हिसाब से तो चांसेस बहुत कम है, but again just for the verification part देख लेंगे। इसके अलावा वाइड वन सर्टिफिकेशन जिसे हम डीआरएम कहते हैं उसकी देख लेते हैं। अ, जो सिक्योरिटी लेवल है वो एल वन है, देखेंगे कि ये इंटैक्ट लाइक एल वन ही रहेगा या चेंज कर देंगे एल थ्री, क्योंकि कई ओ ई एम और मैन्युफैक्चरर्स की तरफ से लाइक उनके किसी ना किसी Update में ये प्रॉब्लम दे रहे हैं, एल वन से एल थ्री, फिर अगली में एल थ्री से एल वन कर रहे हैं वगैरह वगैरह। इसके अलावा ये जो करंट Version है 6.10.2 उसके बेस के ऊपर एंटर टू बेंचमार्क स्कोर्स हैं। तो मैं बाद में इसे लाइक इंस्टॉल करने के बाद दोबारा से इसे रन करूँगा और फिर हम इसे वेरीफाई कर लेंगे रिव्यू पार्ट में। तो ये था हमारा ओवरऑल रिव्यू लाइक स्कोर जो है two lakh twenty six thousand seven hundred and thirty और नीचे consolidated part on the basis of C P U, G P U, memory management and U X की तरफ से। इसके अलावा गीक बेंच स्कोर जो करंट Version अगेन 6.10.2 है और मैंने आज ही की है ये, Update करने से पहले। तो सिंगल कोर स्कोर है four one three, multi core score है वन फाइव थ्री एट। इसके अलावा कंप्यूटेशन इंजन के बेस के ऊपर दो अलग सी लाइक ए पी आई है, using open C L A P I जो स्कोर है वो है one thousand and thirty. Using using Vulkan A P I जो स्कोर है वो है नाइन हंड्रेड एंड एटी नाइन। इसके बाद एक दो चीज़ें और डिस्कस कर लेते हैं और फिर डायरेक्टली जंप इन कर जाएंगे इंस्टॉलेशन पार्ट पे। सबसे पहले पबजी मोबाइल ओपन कर देता हूँ। तो इस टाइम पे जो हमें हाईएस्ट अवेलेबल सेटिंग्स हैं in terms of graphics and frame rate वो है H D graphics and high frame rate. Update install करने के बाद फिर से वेरीफाई करेंगे कि इसमें तो नहीं कोई लाइक चेंजेस कर दिए हैं गूगल लाइक I would say Vivo की तरफ से, लाइक लोअर एंड पे कर दिया हो। एंड इसके अलावा लास्ट चीज़ है related to call of duty. तो ये हमारे पास है highest graphic qualities and highest frame rate, like very high very high. आपको मैक्स भी देखने को मिल जाएगा अगर आप देखें, लाइक लो करेंगे तो मैक्स फ्रेम रेट, बट मैं प्रेफर करता हूँ very high very high just for the analysis part. तो चलिए अब डायरेक्टली जंप इन कर देते हैं इंस्टॉलेशन प्रोसेस पे, और as soon as installation process complete होगी तो तब फिर से हम ये जो ऑलरेडी चीज़ें डिस्कस की हैं कुछ उनमें से डिस्कस कर लेंगे कि वो चेंजेस हुए हैं कि नहीं। तो जस्ट मैं टैप इन करने जा रहा हूँ install now, verifying upgrade package and हमारा फ़ोन अब रीस्टार्ट हो जाएगा। रीस्टार्ट होने के बाद आपको nearly about five to ten minute wait करना पड़ेगा ताकि बैकग्राउंड में ये पर्टिकुलर अपडेट इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाए। साथ ही साथ फ़ोन रीबूट हो चुका है और नेक्स्ट स्क्रीन पे पहुंच जाएगा जहां पर वो पर्टिकुलर इंस्टॉलर पैकेज इंस्टॉल करेगा या अपडेट इंस्टॉल होगी। तो फाइनली इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो चुकी है। दो चीज़ें हैं प्रिकॉशनरी नोट के लिए बता रहा हूँ आपको कि do not play with volume buttons और rather than with your power button. और इसके अलावा कम से कम फ़ोन की बैटरी फिफ्टी परसेंट करके रखिए, just for the safer side. Nothing like कोई वो नहीं है कि हार्ड एंड फास्ट रूल है कि फिफ्टी परसेंट होनी चाहिए, बट हमेशा सेफर साइड के लिए होनी चाहिए। तो चलिए वेट करते हैं जब तक ये इंस्टॉलेशन प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो जाती और अगले ऑप्टिमाइजेशन फेज में हम पहुंच नहीं जाते। तो फाइनली इंस्टॉलेशन प्रोसेस कंप्लीट हो चुकी है। अब हम नेक्स्ट स्टेप पे प्रोसीड करेंगे जो है ऐप ऑप्टिमाइजेशन फेज। तो चलिए वेट करते हैं तब तक। तो finally optimizing the app section start हो चुका है। अब ये नियरली अबाउट डिपेंड करता है कि आपने कितनी ऐप्स इंस्टॉल की हुई हैं, तो उसी के हिसाब से वो टाइम लेगा। तो nearly about at most I think five to ten minutes, not more than that, but again depending upon the installed apps. तो चलिए वेट करते हैं, इसके बाद डायरेक्टली वो बूट इन कर जाएगा टू दी होम स्क्रीन। तो finally app optimization phase complete हो चुका है। अब वो आप पूछ रहा है कि पासवर्ड एंटर कर लीजिए, तो मैं अपना डिफ़ॉल्ट पासवर्ड एंटर कर लेता हूँ। एंड इसके बाद डायरेक्टली चलते हैं सिस्टम सेटिंग्स में दोबारा से कंफर्म करने के लिए। System just for the safer side मैं एक लाइक जब भी कोई नई अपडेट इंस्टॉल करता हूँ उसके बाद एक बारी फिर से ज़रूर चेक करता हूँ just for the safer side कि कभी कभार कंपनी की तरफ से back to back updates available हो जाती हैं, बट चांसेस बहुत कम होते हैं। तो according to that we are already on a latest version. इसके अलावा मैं आपको सिक्योरिटी पैच भी अब दिखा देता हूँ कंफर्म करके।
तो आप मेरे फ़ोन की स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि सिक्योरिटी पैच है वन एट ट्वेंटी ट्वेंटी, जो बेसिकली है वन अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी। अब चलते हैं दूसरी चीज़ें जो पहले डिस्कस कर रहे थे वीडियो के पार्ट में, कि चेक करते हैं कि camera to E P I, again disgusting बात है कि इतने अच्छे फ़ोन पे वो कैमरा टू ई पी I की सपोर्ट नहीं दे रहे हैं, लिमिटेड थी और लिमिटेड पे ही है। इसके अलावा वेरीफाई कर लेते हैं वाइड वन सर्टिफिकेशन का कि वो एल वन की एल वन है या उसे भी कोई चेंजेस हुए हैं। तो अच्छी बात है कि एल वन ही होनी चाहिए थी और एल वन ही है। तो Vivo की तरफ से ऐसा तो कोई बग हमें आने वाले टाइम में या पिछले भी टाइम में देखने को नहीं मिला। अब पबजी मोबाइल और कॉल ऑफ ड्यूटी की गेम सेटिंग्स भी वेरीफाई कर लेते हैं। तो अच्छी बात यह है कि अपडेट से पहले भी हमारे पास एच डी ग्राफिक रेट था या ग्राफिक सेटिंग्स थी और हाई फ्रेम रेट था और वो इंटैक्ट है, मतलब वही का वही है। अब वेरीफाई कर लेते हैं कॉल ऑफ ड्यूटी की तरफ से। तो इसमें भी अच्छी बात है कि very high and very high था। मैक्स मैंने आपको पहले भी दिखाया था, अगर अब मैं इसे करूँगा और दोबारा से तो वो लाइक हिडन हो जाएगा। तो फिर से वही वेरी हाई वेरीफाई Available है। तो ओवरऑल अपडेट की तरफ से जो अभी तक इंस्टॉलेशन के बाद देखने को मिला है, तो चलती हुई चीज़ों में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसके बाद मैं चेक करूँगा गेम्स खेल के कि लैगिंग तो नहीं है वगैरह वगैरह एंड सो ऑन। अगर ज़रूरत पड़ी तो इसकी रिव्यू वीडियो भी मैं ज़रूर ले आऊँगा आने वाले दो तीन दिन में। तो यही सब कुछ था मेरी तरफ से related to the new version that is 6.10.3। Hope you like this video. If you really like this video, kindly share this with your friends and family, and apart from this, please subscribe to our channel because this will surely motivate us and boost us to create more videos like this in the coming future. Finally, it's the time to sign off now. Bye for now. Thanks.
Let's synchronize.